सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को बाबा रामदेव की कंपनी patanjali आयुर्वेद के गुमराह करने वाले दवा विज्ञापनों पर रोक लगा दी है। दरअसल कोर्ट ने पिछले साल कंपनी को ऐसे विज्ञापन नहीं देने का निर्देश दिया था। कंपनी ने इसको नजरअंदाज किया। इस पर कोर्ट ने कंपनी और मैनेजिंग डायरेक्टर Acharya balakrishna को अवमानना नोटिस जारी किया है। Supreme court Indian medical association IMA की ओर से 17 अगस्त 2022 को दायर की गई याचिका पर सुनवाई कर रही थी। इसमें कहा गया है कि patanjali ने कोविड वैक्सीनेशन और एलोपैथी के खिलाफ नेगेटिव प्रचार किया। वहीं खुद की आयुर्वेदिक दवाओं में दवाओं से कुछ बीमारियों के इलाज का झूठा दावा भी किया। केस की अगली सुनवाई 19 मार्च को होगी। जस्टिस हिमा कोहली और अहसानुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच ने कहा, patanjali भ्रामक दावे करके देश को धोखा दे रही है कि उनकी दवाएं कुछ बीमारियों को ठीक कर देगी, जबकि इसका कोई ठोस प्रमाण नहीं है। Patanjali drugs and magic remedy आपत्तिजनक विज्ञापन एक्ट में बताई गई बीमारियों के इलाज का दावा करने वाले अपने प्रोडक्ट का विज्ञापन नहीं कर सकती है। कोर्ट ने सरकार से भी पूछा कि patanjali के विज्ञापनों के खिलाफ ड्रग्स एंड मैजिक रेमेडीज अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के तहत क्या कार्रवाई की गई है। केंद्र की तरफ से एडिशनल सॉलिसिटर जनरल एएसजी ने कहा कि इस बारे में डेटा इकट्ठा किया जा रहा है। कोर्ट ने इस जवाब पर नाराजगी जताई और कंपनी के विज्ञापनों पर नजर रखने का भी निर्देश दिया है।